उद्धव ठाकरे ये कह रहे हैं कि उनके समय में सबसे ज्यादा प्रोजेक्ट्स उन्होंने क्लियर भी करवाए और जब भी प्रधानमंत्री आते थे तो हर प्रोजेक्ट जो है वो उनके समय में क्लियर होता भी रहता था। सबसे ज्यादा काम ढाई साल में उन्होंने करके दिखा दिए। मैं आपसे सच्चाई जानना चाहती हूँ और आप कह रहे हैं उन्होंने प्रोजेक्ट रोके थे, तो सच्चाई क्या है?
मैं आपको इतना ही कहता हूं कि एक, बाकी छोड़ दी, एक प्रोजेक्ट उद्धव ठाकरे जी एक दिखाए, एक one single project Uddhav Thackeray ji के समय शुरू हुआ या उद्धव ठाकरे जी ने क्लियरेंस ला, एक प्रोजेक्ट दिखाइए। एक भी नहीं है, एक भी नहीं है। एक प्रोजेक्ट भी वो दिखा नहीं सकते कि जो उनके समय का है। सारे प्रोजेक्ट या तो मेरे समय के हैं या अभी वापस हमारे आने के बाद है। वो तो केंद्र सरकार जब उनको कहती थी कि भाई हम लोग महाराष्ट्र में रेल लाइन बिछाने के लिए प्रोजेक्ट्स मंजूर करना चाहते हैं, तो जैसे बाकी राज्य भी अपना कंट्रीब्यूशन देते हैं, आप अपने कंट्रीब्यूशन का लेटर भेजिए तो हम प्रोजेक्ट को मंजूरी देंगे। उन्होंने निर्णय किया हम कंट्रीब्यूशन नहीं देंगे। तीन साल में देखिए, इस साल हमने जैसे कहा हमको हम कंट्रीब्यूशन देंगे, तेरह हजार करोड़ रुपया केंद्र सरकार ने महाराष्ट्र को रेलवे के लिए दिया है, तो पहले ही आ जाता, इन्होंने अटका के रख दिए थे। तो मैं दावे के साथ कहता हूं कि एक भी प्रोजेक्ट उद्धव ठाकरे जी दिखा ही नहीं सकते कि उनके कार्यकाल में हुआ है।
तो उनके कार्यकाल में हुआ क्या फिर?
मेरा भी यही पूछना है आपसे कि क्या हुआ, आप बताइए। हुआ ही नहीं कुछ। उनके कार्यकाल में मुख्यमंत्री जी घर पर बैठे हुए थे, वो फेसबुक लाइव करते थे, अपने ऑफिस में ढाई साल में वो दो बार गए। ऐसा मैं नहीं कहता, शरद पवार जी ने अपनी किताब में लिखा है। अभी शरद पवार जी ने अपनी जीवनी लिखी, उस जीवनी में उन्होंने कहा है कि हमारे मुख्यमंत्री केवल दो बार मंत्रालय गए अपने ऑफिस, इसका हमको नुकसान हुआ है। तो उनको यह लगता था कि घर से सरकार चलती है तो चला रहे थे।
नहीं, लेकिन आपने, आपके संबंध इतने खराब कैसे हो गए ये मैं जानना चाहती हूँ, क्योंकि उद्धव ठाकरे उनकी पार्टी, और वो तो ये कहते हैं कि bjp का यहाँ पर वजूद ही एक समय में शिवसेना की वजह से खड़ा हुआ, आगे बढ़ी पार्टी, आप उनको बिग ब्रदर मानते ही रहे हमेशा, तो इतनी तलखी, इतना गैप क्यों आ गया?
ऐसा है कि लोग इतिहास बहुत जल्दी भूल जाते हैं, और इतिहास में जब पहली बार शिवसेना ने लोकसभा का चुनाव लड़ा तो शिवसेना के उम्मीदवार थे मनोहर जोशी जी। शिवसेना के पास सिंबल नहीं था, मनोहर जोशी जी bjp के सिंबल पे लड़े थे। तो इसलिए कोई ये ना कहे कि उनके भरोसे हम बड़े हुए हैं। महाराष्ट्र में bjp का वजूद उनके पहले से था। हाँ, ये बात जरूर है कि हम लोगों ने एक एडजस्टमेंट किया, लोकसभा में हम ज़्यादा सीटें लड़ते थे, विधानसभा में उनको ज़्यादा लड़ने देते थे। तो लोकसभा के बिग ब्रदर हम थे, विधानसभा में वो थे। लेकिन जैसे ही 2014 में दोनों अलग लड़े तो अपनी अपनी क्षमता दोनों के ध्यान में आई और निर्विवाद ये बात एस्टेब्लिश हुई कि एक ही बिग ब्रदर है और वो bjp है। जहां तक हमारे संबंधों का सवाल है, उसके लिए तो मैं दोष उद्धव जी को दूंगा, क्योंकि गठबंधन में हम लोग लड़े, मोदी जी ने अनाउंस किया था, अमित भाई जी ने अनाउंस किया था, नड्डा जी ने अनाउंस किया था और स्वयं उद्धव ठाकरे जी ने भी अनाउंस किया था कि हम चुनकर आएंगे तो मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस बनेंगे। और बाद में जनता ने जब चुनकर दिया, 288 में से 170 सीटें हमको दी, एक अच्छी मेजॉरिटी हमको दी, तो कुर्सी के लिए उन्होंने हमारा साथ छोड़ दिया। और साथ छोड़ दिया, छोड़ दीजिए, फोन पे भी हमसे बात नहीं की उन्होंने। मैं तो उनको फोन लगा रहा था, उन्होंने मेरा फोन भी नहीं लिया। तो मुझे ऐसा लगता है कि रास्ता उन्होंने बंद किया, हमने नहीं किया।